और उख करेंगे बड़ी कबर की ओर बड़ी कबर आपको बता दें स्वक्स की ये बड़ी और एहन जानकारी ये बड़ी कबर भुपेंद्र हुड़ा ब्राह्मन वाले बयान पर लगातार कायम है बीजेपी ने ताओं के बयान पर भुपेंद्र संग हुड़ा बोले पर उत्रेंगे ये बड़ी खबर बड़ी जानकारी एक ब्रामन एक दलित और बाकी OBC से होंके तो घुपेंद्र हुड़ा अपने ब्रामन वाले बयान पर कायम है एक तरफ चाहन के बयान को लेकर के बीजेपी लगातार तंच कस रही है तो वही उन्होरे भी अब इस पर 2024 में भी इसी फॉर्मूले पर उत्रेंगे फुड़ा ने कहा कि एक ब्रामन एक दलित और बाकी OBC से होंके तो घुपेंद्र सिंग हुड़ा ने ब्रामन डिप्टी सीम बरानी को लेकर बयान दिया था इसको लेकर के हाला कि बीजेपी लगाता तंच कस रही थी लेकिन वह अभी भी अपने इसी बयान पर कायम है और उन्होंने ये भी कहा है कि 2024 में भी कॉंक्रिस जो है वो इसी फॉर्मूले पर रहेगी देखें बिलकुल हर्याना के पूर मुख्यमंतरी बुपेंदर सिंग उटा का ये बयान दे है देखने को मिलतावा नजर आए जहां पर उन्होंने एक बार फिर से कहा कि जो एक ब्रामन डिप्टी सीम मनाने का जो फॉर्मूला है वो देखने को मिलतावा नजर आएगा और मुख्यमंतरी होगा एक दलित एक ओवी सी समाच से और एक समानने वरस से जो मुख्यमंतरी है वो फिलाल देखने को मिलतावा नजर आएगा यानि एक बार फिर से जो ब्रामन कार्ड है वो खेलने की कोशिच जो है या पर सीज़त तोर पर देखने को मिलती वी नजर आई ह और हमने देखा कि जब यह बयान दिया गया था उतके बाद से ही लगातार जो है जो बीजेपी के नेता है वो पूर मुख्यमंतरी वुपिंदर सिंगुटा को घेरते वे नजर आ रहे हैं वो कह रहे हैं कि समाज को बाटने की कोशिश जो है वो कही न कहीं जो है देखने को बिलती ही जो है नजर आती है अपसे कुछी देर पहले हमने देखा कि हर्याना के जो जो ग्रहमंतरी आनिलवीज उनकी तरफ से भी यह आपर बयान है उन्होंने का कि पहले वो खुद की खु तो इस पूरे मसले पर राजनीती पूरी तरीके से देखने को मिलती हुए नजर आ रही है। इस पूरे मसले पर राजनीती पूरी तरीके से देखने को मिलती हुए नजर आ रही है। तो इस पूरे मसले पर राजनीती पूरी तरीके से देखने को मिलती हुए नजर आ रही है। तो ये तमाम जो है चीजे डिसकशन के तौर पर देखने को मिलती हुए नजर आएगी। अंतिम फैसला जो है अभी कॉंग्रेस के इंडरी आला कमान जो है नेतावा नजर आएगा। लेकिन निशित तोर पर जो बयान दिया जा रहा हुए उससे कही ना कहीं तमाम वर्गों को साधने की कोशिश की जा रही है।